फास्ट बॉलिंग से बरपा रहे कहर, बैट्समैन जिनकी यॉर्कर के आगे नहीं पा रहे ठहर। ubaid shah बने पाकिस्तान की नई सनसनी, अंडर 19 वर्ल्ड कप में लगा दी विकेटों की झड़ी।
पाकिस्तान वालों, मुझे जरा एक बात बता देना, तुम लोग क्या खिला के पैदा करते हो भाई?
रफ्तार ऐसी कि नसीम को भी हो उन पर नाज, अब तो हारिस की जगह उनके सिर सजेगा ताज। हारी हुई बाजी को पलटने में है माहिर, बॉलिंग में बन गए हैं जो नजीर।
मतलब एक naseem shah कम था, ये ubaid shah आ गया है। बल्लेबाज बोलेगा कि भाई मैं बैटिंग करना छोड़ दूं क्या?
एक बार फिर से पाकिस्तान के उभरते हुए तेज गेंदबाज नसीम के छोटे भाई ubaid shah.
दोस्तों, जैसे कि आपने हाइलाइट्स में देख लिया है, चंद सेकंड के बाद हम मुकम्मल वीडियो की जानिब भी चलेंगे। पाकिस्तान के उभरते हुए नौजवान फास्ट बॉलर ubaid shah, जो कि स्टार फास्ट बॉलर naseem shah के भाई हैं, वर्ल्ड कप में तबाहकुन परफॉर्मेंस के ज़रिए न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हमसाया मुल्क भारत में भी उनके खूब चर्चे हो रहे हैं। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो हम देखेंगे हमसाया मुल्क भारत से naseem shah के भाई ubaid shah के हवाले से क्या कुछ रद्द आ रहा है। तो आइए हम चलेंगे वीडियो की जानिब।
फास्ट बॉलिंग से बरपा रहे कहर, बैट्समैन जिनकी यॉर्कर के आगे नहीं पा रहे ठहर। ubaid shah बने पाकिस्तान की नई सनसनी, अंडर 19 वर्ल्ड कप में लगा दी विकेटों की झड़ी। रफ्तार ऐसी कि नसीम को भी हो उन पर नाज, अब तो हारिस की जगह उनके सिर सजेगा ताज। हारी हुई बाजी को पलटने में है माहिर, बॉलिंग में बन गए हैं जो नजीर। खराब दौर से गुजर रही pakistan cricket टीम को उम्मीद की एक नई रोशनी जरूर मिली है। कहते हैं ना, जज्बे में दम हो, हौसलों में उड़ान हो, फिर तो चट्टान भी आ जाए उसे भी चीर कर रास्ता बना दे, मंजिल मिल ही जाती है। बस चाह हो और उसे कर पाने की चाहत, चाहे तूफान ही क्यों ना आए वो भी उसके आगे झुक जाए। आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के 17 साल की युवा तूफानी गेंदबाज, जिसने फिर से pakistan cricket की उम्मीद जरूर जगा दी होगी। फास्ट बॉलर्स का गढ़ कहलाता था पाकिस्तान, एक से एक वर्ल्ड क्लास तूफानी बॉलर जिस मिट्टी से आए, आज हालात ये हैं कि शाहीन को छोड़ दे तो मौजूदा वक्त में शायद हो कोई ऐसा फास्ट बॉलर होगा, चाहे कंडीशन कुछ भी हो, जो अपनी टीम को यकीन के साथ ये कह पाए मैं हूं ना। naseem shah की इंजरी ने जैसे पाक गेंदबाजी की धार ही खत्म कर दी, पाक तिकड़ी मानो बिखर सी गई। हम बात कर रहे हैं शाहीन, नसीम और हारिस की। वैसे हारिस को शाहीन और नसीम की सधी बॉलिंग का फायदा जरूर मिलता था, बावजूद वो पहले भी रन लुटाते थे। आज भी हालात ऐसे ही हैं। हाँ, पहले उन्हें विकेट जरूर मिल जाता था, अब तो वो इसके लिए भी तरस रहे हैं। जाहिर है युवा बॉलर ubaid shah की बॉलिंग में रफ्तार के साथ ही लाइन लेंथ भी कमाल की है। इसका मुजाहरा उन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 टूर्नामेंट में पेश भी कर दिया। उबैद ने दिखा दिया कि अभी पाकिस्तान में फास्ट बॉलर्स के आने का ट्रेंड खत्म नहीं हुआ।
अब भी ऐसे कई यंगस्टर हैं जो अपनी गेंद से आग उगलने का मादा रखते हैं और उसकी ताजा मिसाल उबैद खुद हैं। ये वही ubaid shah हैं जो पाकिस्तान के star fast bowler Naseem Shah के छोटे भाई हैं। गेंदबाजी ऐसी कि खुद नसीम को उन पर नाज हो, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान को अंडर 19 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंचाने में 17 साल के फास्ट बॉलर ubaid shah का अहम रोल रहा, जिन्होंने लो स्कोरिंग मुकाबले में बांग्लादेश के खिलाफ 5 विकेट लेकर सनसनी मचा दी। पाकिस्तान के लिए ये डू और डाई का मुकाबला था और आखिरकार उबैद की आग उगलती गेंद ने बांग्लादेश को झुलसा दिया और पाक टीम ने महज 5 रनों से जीतकर सेमीफाइनल में अपना टिकट कटाया। यही नहीं, उबैद का पूरे वर्ल्ड कप टूर्नामेंट में शानदार परफॉर्मेंस रहा। ubaid shah ने अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 टूर्नामेंट में अब तक खेले गए 5 मुकाबले में 17 विकेट हासिल किए हैं।
पाकिस्तान वालों, मुझे जरा एक बात बता देना, तुम लोग क्या खिला के पैदा करते हो भाई? मतलब एक naseem shah कम था, ये ubaid shah आ गया है। बल्लेबाज बोलेगा कि भाई मैं बैटिंग करना छोड़ दूं क्या? आज इस बंदे ने 44 रन देकर 5 विकेट लिया है। और आप लिटरली बताओ, आज पाकिस्तान पूरा मैच हारा हुआ था, 155 रन बनाया था, 156 रन का टारगेट था भाई साहब। कोई सोच भी नहीं सकता था कि यहां से पाकिस्तान की टीम जीत जाएगी। अबे naseem shah का ये भाई है, एक naseem shah ने तो वैसे भी जीना हराम कर रखा है बल्लेबाजों का, मतलब उसका बॉल तो खेल नहीं पाता ये बटलर, एलेक्स हेल्स वगैरह। समझ में नहीं आ रहा था T20 विश्व कप के फाइनल में, समझ में नहीं आ रहा था। उसको छोड़ो, सूर्या को समझ में नहीं आ रहा था। और जब डेब्यू किया था ना इस naseem shah, भाई विराट के सामने, विराट खुद बोल रहा था, विराट भी स्ट्रगल कर रहा था naseem shah के सामने। ऐसा गेंदबाज naseem shah, और इसका अब छोटका भाई है आ गया ubaid shah, एक और है वो हुनैन शाह भी नाम है उसका, वो भी खेल रहा है, वो मझला भाई है, वो छोटका भाई है ये। मतलब कि पेस फैक्ट्री पैदा कर रखे हैं भाई पूरा का पूरा। इतना गजब की आज गेंदबाजी की है इस बंदे ने, और टूर्नामेंट का हाईएस्ट विकेट टेकर बंदा है ये। गजब की गेंदबाजी किए जा रहा है। इंडिया और पाकिस्तान के खिलाड़ियों का जलवा है अंडर 19 विश्व कप में इस बार का। हमारे यहां पे भी एक और है, मुशीर खान बल्लेबाज, भाई साहब क्या बल्लेबाजी कर रहा है बंदे ने, 2 सेंचुरी मारी हुई है, ठीक है। गेंदबाजी में हमारे पास एक पांडे जी हैं, वो भी कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं। और उधर से पाकिस्तान की तरफ से ये आ गए, ubaid shah आ गया, गजब का गेंदबाज है भाई साहब, गजब का। और मैं लिखवा के ले लो, अगर ये बंदा अपनी फिटनेस पे काम किया और हमेशा फिट रहा और पाकिस्तान को प्रियोरिटी इन्होंने दिया, अपनी टीम को प्रियोरिटी दिया, पैसे के पीछे नहीं भागा, मैं बता रहा हूं ये ubaid shah पाकिस्तान का आने वाले टाइम में one of the finest टैलेंट कहलाने वाला है। टैलेंट तो है ही, लेकिन लेजेंड भी बन जाए तो इस बात में कोई हैरानी नहीं होगी। बस यह है कि इनको फिट रखो और ये फ्रेंचाइजी लीग वगैरह जो है ना, बंद करो, बंद करो खिलवाना, ज्यादा नहीं, बस दो ही फ्रेंचाइजी लीग खिलवा लो और बाद बाकी पाकिस्तान टीम के लिए खिलवाओ, टेस्ट के लिए खिलवाओ, टेस्ट के लिए, T20 के लिए नहीं, टेस्ट के लिए खिलवाओ। और टेस्ट में आप बॉलर निकालो, जैसे हमारे पास जसप्रीत बुमराह है, मोहम्मद शमी है, सिराज है, वैसे करो। ऐसे ही तो होता है टैलेंट पे इन्वेस्टमेंट भाई, ऐसे ही होता है। और ubaid shah की मैंने गेंदबाजी देखी, आज का मैच मैं नहीं देख पाया, लेकिन गजब की गेंदबाजी करता है, अच्छा एक्शन भी है, कमाल का स्मूथ एक्शन है, मजा आता है देखने में उसको, ubaid shah को। तो मैं वही बोल रहा हूं कि भाई क्या खिला के पैदा करते हो यार, क्या खाता है कि इतनी बाजुओं में इतनी ताकत होती है, आते ही 145 140 प्लस फेंकने लगता है। और हमारे यहां पे देखो स्पिनर वगैरह सब भागते हुए रहते हैं, स्पिनर वगैरह रहते हैं, ऐसे तो विकेट लेंगे पेटीएम गुटका सीरीज में। जिस दिन मैच में चाहिए होगा विकेट उस दिन गजब की धुनाई होती है, गजब की धुनाई होती है। धुनाई हर गेंदबाज की होती है, पाकिस्तान के गेंदबाजों की भी होती है, बट एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं कि यार अगर गेंदबाज के पास पेस ना हो तो वो तो स्पिनर ही है ना, फिर तो लानत ही है। हाँ, आपके पास वेरिएशन होना चाहिए, वेरिएशन बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप 145 फेंक ले रहे हैं तो अगर आप 145 फेंकते हैं तो आपके पास 125 का गेंद डालने का भी हुनर होना चाहिए। ubaid shah में है, बस थोड़ा और पॉलिश होने की जरूरत है। और देखो ये बंदा ना खिल के निकला तो मेरा नाम बदल के रख देना। गजब का गेंदबाज है यार। ऐसे ही थोड़ी कहता है पाकिस्तान, पेस फैक्ट्री है भाई वहां पे। बस यही मुझे बताना कि क्या खिला के पैदा करते हो ऐसे।